कि जो income tax हम पढ़ने वाले हैं तसल्ली से पढ़ना है इसे, बिल्कुल स्लो और पूरा डिटेल। बुक्स कौन सा लेना है वो मैं सारी चीज़ें बता दूंगा, नोट्स मैं खुद प्रोवाइड करूंगा आपको सारी चीज़ें, ठीक है ना। तो बिल्कुल तसल्ली से पढ़ेंगे। अब टैक्स के नाम से ना हमारे माइंड में, अगर मैं टैक्स की बात करूं तो टैक्स क्या है सर? टैक्स के नाम से हमारे दिमाग में दो बातें घूमती हैं, यहाँ पे ध्यान से समझना। अगर मैं टैक्स की बात करूँ ना, तो जब से हमारे एज की हम बात करते हैं, जब से हमने सुनना चालू किया है, तो टैक्स में मैक्सिमम टाइम तक हमने जीएसटी वर्ड को सुना है। जीएसटी आ गया, जीएसटी लग गया, इस पे जीएसटी, इस पे जीएसटी, हमने मैक्सिमम टाइम तक सुना है ये, करेक्ट। तो हमारे माइंड में जब होता है ना कि टैक्स पढ़ने वाले हैं, तो कहीं ना कहीं बच्चों के माइंड में थॉट आता है कि अच्छा हमें जीएसटी की भी सारी जानकारी मिलेगी। जो दूसरा एस्पेक्ट टैक्स का होता है ना, वो कई बार हमारे दिमाग में नहीं आता। तो हम टैक्स की अगर बात करें तो टैक्स को दो कैटेगरी में बांटा गया है बेसिकली। सर दो कैटेगरी कौन कौन से होते हैं हमारे जिसमें बांटा गया है? एक बांटा गया है हमारा डायरेक्ट टैक्स, सिंपल तरीके से हम समझेंगे, कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं, और एक इनडायरेक्ट टैक्स। एक डायरेक्ट टैक्स है सर हमारा और एक इनडायरेक्ट टैक्स है, एक इनडायरेक्ट टैक्स है। फर्क भी देखेंगे, फिर हमारे सिलेबस का कौन सा पार्ट है वो भी देखेंगे। पहले हम समझ लेते हैं सर डायरेक्ट टैक्स क्या होता है और इनडायरेक्ट टैक्स क्या होता है। जैसे अगर कोई भी पर्सन की मैं बात करूं, मान लो एक पर्सन है और इस पर्सन को टैक्स देना है, और एक मान लेते हैं हम गवर्नमेंट। सर गवर्नमेंट का मतलब है जिसके पास टैक्स का पैसा जाता है, ठीक है ना। अगर इस पर्सन ने डायरेक्टली इसको जमा करवाया टैक्स जाके और पेमेंट इसने किया है और डायरेक्टली किससे कनेक्टेड है, गवर्नमेंट से, तो इसे बोलते हैं डायरेक्ट टैक्स। मैं भी एग्जांपल भी लूंगा। दूसरा एग्जांपल देखिए, मान लेते हैं कि इस पर्सन ने टैक्स गवर्नमेंट के पास नहीं जमा करवाया, इस पर्सन ने मीडियोकर किसी को दे दिया कि भाई तू मेरा एक काम करना, टैक्स जमा करना। इसने पैसे किसको दिए, इसको, और इसने जमा कहां करवा दिया जाके। तो पैसा आप ही दोगे टैक्स का, लेकिन एक में देख रहे हो कि आप सीधा गवर्नमेंट को जाके दे रहे हो, और दूसरे में क्या देख रहे हो, आप सीधा गवर्नमेंट को जाके नहीं दे रहे। पहले कौन दे रहा है, पहले आपने किसी सामने मीडियोकर किसी व्यक्ति को दिया और वो व्यक्ति उसको दे रहा है।
तो जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स की बात करूं ना, तो जितने भी प्रोडक्ट आप परचेज करते हो तो उस प्रोडक्ट पे लिखा होता है इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस, सुना होगा, including all taxes. Even though जो भी प्रोडक्ट आपने खरीदा होगा कई बार नोटिस किया होगा लिखा होता है। तो इसका मतलब सर सिंपल सी बात है, पेमेंट आप ही करोगे। दस रुपए का सामान था, उसके ऊपर दो रुपए का टैक्स लगा, चिप्स की बात कर लेते हैं, दस रुपए का चिप्स है उस पर दो का, आपको बारह रुपए का एक चिप्स मिला, तो आपने दुकानदार को बारह रुपए दिए, ये दुकानदार है, और दुकानदार को बोल दिया आपने कि भाई जो मैंने तुझे पेमेंट किया है बारह रुपए वो इंक्लूडिंग क्या है, तो दुकानदार क्या करेगा, दस रुपए अपने पास रखेगा और दो रुपए जो आपने दिया है किसको पहुंचा देगा। तो ये वाला टैक्स कौन सा, इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब ये होता है हमारा जीएसटी, जिसका नाम बदल दिया गया है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के नाम से। एक ये टैक्स है। एक ये होता है कि आपने मान लेते हैं आपकी सैलरी पांच लाख रुपए है या आपकी सैलरी दस लाख रुपए है, तो दस लाख रुपए सैलरी आपने कमाया है, इनकम जिसकी ज्यादा होगी उसको टैक्स देना पड़ता है सरकार को। तो अगर आपकी सैलरी दस लाख है तो आपको टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। तो आप ऐसे नहीं बोलोगे अपने भाई को मेरी सैलरी दस लाख रुपए तू टैक्स पे कर दे, आपको ही पे करना पड़ेगा डायरेक्टली यहां पे। तो ये हो गया डायरेक्ट टैक्स, दैट इज इसको बोला जाता है income tax. यानी यहां पे देखा जाए ना तो आप ध्यान से देखना, जो ये वाला दस प्लस दो है ये तो खर्चे पे टैक्स है, इनकम पे थोड़ी है। सोचो आपने चिप्स लिया तो वो इनकम पे टैक्स थोड़ी है, वो किस पे टैक्स है, खर्चे पे। यानी सरकार देख लो कैसे आप लोगों के साथ काम करती है, इनकम कमाओगे तब भी टैक्स लेंगे और खर्चा करोगे तब भी टैक्स लेंगे, दोनों पे लेते हैं। फर्क ये है सर, जब खर्चा करोगे तो हम टैक्स का नाम बदल देंगे, जीएसटी के पॉइंट ऑफ व्यू से टैक्स लेंगे, और जब आप इनकम कमाओगे तो हम आपसे किससे लेंगे, डायरेक्ट टैक्स, आपके घर पे आ जाएंगे और आपसे लेंगे किस नाम से, income tax. हमारे सिलेबस का मैंने पहले ही लिखा कि क्या नाम था सिलेबस का सर, सिलेबस का नाम था इनकम। तो हम जीएसटी के बारे में कुछ भी नहीं जानने वाले, जीएसटी हमारे अगले सेमेस्टर में आएगा। यानी ये दो प्रकार के टैक्स है, दो अलग अलग सेमेस्टर में डिफाइन किया हुआ है। तो हम जो पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे सर, आपको पहले क्लियर पता होना चाहिए। कुछ बच्चे सोचते हैं कि सर आप जैसे कि हम जीएसटी माइंड में आता है कि जीएसटी नहीं पढ़ेंगे, नहीं सर जीएसटी पढ़ेंगे लेकिन बाद में, अभी हमारा सिलेबस का पार्ट नहीं है जीएसटी, अभी सिर्फ सिलेबस का पार्ट क्या है हमारा income tax, जिसको डायरेक्ट टैक्स कहते हैं। हमारे एग्जाम में ये 75 मार्क्स का आएगा पेपर, 100 नंबर का कोई पेपर नहीं होता, ये होता है 75 मार्क्स का। 15-15 नंबर के क्वेश्चंस आएंगे आपके बेसिकली, और, और में भी आपको चॉइस में मिलेगा।
अब बात करते हैं सर, ये जो टैक्स है हमारा income tax सब्जेक्ट, ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है या थ्योरेटिकल? बच्चा मेरे से हर बार पूछता है, मैं बोलता हूं मैं अभी जवाब नहीं दे पाऊंगा, जब कुछ क्लासेस सेशन हो जाएंगी आपके तब मैं जवाब दूंगा और आपको आपके आंसर खुद ही मिल जाएगा कि ये प्रैक्टिकल है या फिर थ्योरेटिकल। अब आपने बोला सर ये income tax है, ठीक है, यहां तक आपको क्लियर है पॉइंट कि हम क्या पढ़ने वाले हैं? आपने और आपने क्या, मैंने ही बोला कि सर ये income tax है, तो आपके इनकम के सोर्स में अगर पूछूं ना, इनकम कहां कहां से कमा सकते हो, तो सर इनकम कमा सकते हैं हम कहां कहां से? नंबर वन, जॉब करके कमा सकते हैं, है ना, यानी मैं सीधा बोलूं तो आप सैलरी से पैसा कमा सकते हो। मैं इसकी बात ही नहीं करूंगा सर, चर्चा ही करने का कोई फायदा नहीं है। GST, goods and service tax, इस तरीके से एक्ट आया, पहले सर्विस टैक्स हुआ करता था, वैट हुआ करता था, मतलब ही नहीं है, क्या फायदा है इसका डिस्कस करके। हमारा हमारा मुद्दे का बात तो ये है, ठीक है ना। दूसरा, आप कहां से और पैसा कमा सकते हो? रेंट से कमा सकते हो ना, किराया, आपके पांच छह मकान है, वहां से किराया आ रहा है, कमा सकते हो, जिसको हम बोलते हैं हाउस प्रॉपर्टी। सर नंबर तीन, कहां से कमा सकते हो? क्या पता आप बिजनेस करते हो, तो बिजनेस के अंदर, यानी आपका मैं सिंपल लैंग्वेज में लिखूं तो बिजनेस इनकम। सर बिजनेस को दो पार्ट में हम लेके चलें, बिजनेस का मतलब हो सकता है कि आप गुड्स को बेचते होगे और हो सकता है आप सर्विस प्रोवाइड करते होगे, है ना, दोनों हो सकता है। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो मेरी भी इनकम है, मेरी भी बिजनेस की इनकम है, लेकिन मैं गुड्स नहीं बेच रहा, सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं। अब जहां दुकानदार पे जाते हो, कोई परचून की दुकान वाला है, वो भी पैसा कमा रहा है, इनकम कमा रहा है, दस रुपए का सामान बारह रुपए में बेच रहा है, दो रुपए कमाई कर रहा है, लेकिन वो गुड्स बेच के कर रहा है। चौथी इनकम की बात करें हमारी, कहां से हो सकता है? कैपिटल गेन हो सकता है। कैपिटल गेन को मैं थोड़ा और इजी लैंग्वेज में बोलूं तो सर क्या हो सकता है, ये आपका हो सकता है फिक्स एसेट्स। गवर्नमेंट की नजर आपकी हर चीजों पे है। फिक्स एसेट्स को आपने बेच खरीद के पैसा कमा लिया, होता है ना। आपके अगर देखा जाए, आपके जितने भी मान लेते हैं पेरेंट्स थे, ग्रैंड पेरेंट्स थे, उन्होंने दस रुपए में एक बीघा की जमीन खरीदी होगी, आज दस लाख में बेच दी। तो सरकार बोलता है कोई बात नहीं, आप खरीदो बेचो, हमारा काम है आपके हर एक एक्टिविटी पे हम टैक्स लेंगे। तो मकान खरीदा, मकान बेच दिया, ज्वेलरी खरीदा, ज्वेलरी बेच दिया। ऐसा हो सकता है ना कि आपके फिक्स एसेट्स की बात कर रहा हूं, एसेट समझ रहे हो ना, तो उसके एसेट्स के ऊपर, तो ऐसे चीज को बोला गया सर जब फिक्स एसेट्स पे काम करेंगे तो कैपिटल गेन।
इसको बोला जाता है कैपिटल। एसेट्स को ना हम कैपिटल के नाम से भी जानेंगे income tax सब्जेक्ट में। कैपिटल गेन यानी कैपिटल गेन ना बोल के मैं सिर्फ प्रॉफिट बोल रहा हूं, अंडरस्टैंडिंग। पांचवा हो सकता है जो आपको याद नहीं आ रहा वो सारा कवर हो जाएगा पांचवे में। जैसे ब्याज से पैसा आ रहा है, जैसे लॉटरी लग गई आपकी, जैसे आपने गैम्बलिंग करा, कोई ताश वाश मटका उटका खेल लिया, आईपीएल में पैसा वैसा लगा लिया, वो भी इनकम है ना, सरकार कहीं भी नहीं छोड़ने वाली आपको, ठीक है ना। करते हैं लोग बात करते हैं भाई आईपीएल में पैसा लगा लिया, ट्रेंडिंग रहता है, अभी आईपीएल का एक फेस्टिवल बना दिया है। सरकार बोलती है आप कोई बात नहीं है, आप करो, हम आपसे पैसे लेंगे, टैक्स दो, ब्लैक मनी क्या रहेगा, व्हाइट रहेगा, ये हो सकता है। और क्या हो सकता है, बिटकॉइन बोल रहे हो, अदर सोर्स, यानी आपके इनकम कमाने के यही पांच जगह हैं और इसके अलावा आप कहीं से इनकम कमा ही नहीं सकते। तो हमें क्या समझना है सर, अगर हम सैलरी से पैसा कमाते हैं तो किस प्रकार हम टैक्स की कैलकुलेशन करेंगे। क्या हमें पांच लाख रुपए अगर सालाना सैलरी मिल रहा है तो पांच लाख पे सरकार को टैक्स दे देंगे तो कैसे देंगे, वो सिखाया जाएगा आपको इस चैप्टर में। दूसरा, आपका रेंटल इनकम आता है तो रेंटल इनकम पे टैक्स देना है। मैं एक एग्जांपल लेता हूं छोटा सा, आपका पचास हजार रुपए का रेंट आ रहा है, लेकिन किराएदार जो, जो मकान मालिक है, किराएदार बहुत सारे चीजें क्या करते हैं, हमारे मकान के तोड़ फोड़ देते हैं, डैमेजेस कर देते हैं। तो पचास हजार का भाई किराया आया और पता चला बीस हजार रुपए तो खर्च ही हो गए, इनकम तो पचास है ना आपकी, तो क्या पचास पे टैक्स देंगे? वो सारी चीजें सीखेंगे कि जब रेंटल इनकम होता है उस पर कैसे टैक्स निकाला जाए। दो सोर्सेस हो गए, सोर्सेस बोल रहा हूं मैं, ठीक है ना। सोर्सेस के जगह पे मैं अच्छा वर्ड यूज करूं तो हेड वर्ड, मैं बहुत सारे वर्ड अभी चेंज करूंगा, हेड, ठीक है ना। बिजनेस इनकम आपको पता है कोई भी हो सकता है, टाटा अंबानी, अभी देखोगे सारे बिजनेस के अंदर जैसे स्टार्टअप स्टार्टअप कोई भी हो, सारे बिजनेस इनकम में आ गया। फिक्स एसेट्स कैपिटल गेन में आ गया। ये इन पांचों के पांचों इनकम को कैसे कैलकुलेट किया। अब ऐसा हो सकता है कि राम में बड़ा टैलेंट है, राम पांचों जगह से इनकम कमा रहा हो, सुबह सुबह जॉब कर लेता है, मकान भी तीन चार है, वहां से भी आ रहा है, बिजनेस भी करता है, शाम को कहीं ना कहीं दुकान पे भी बैठ रहा है, ये सुबह बिजनेस, इसके बाद प्रॉपर्टी का भी काम कर लेता है, दुकान पे आता है, कोई भी मकान चाहिए चलो मैं दिखाता हूँ, मैं बिकवा देता हूँ, ब्याज व्याज भी आ रहा है, सारे इनकम है। तो एग्जामिनर पूछेगा राम भैया ने ऐसे ऐसे इनकम कमाए हैं, राम को कितना टैक्स सरकार को भरना चाहिए बताइए। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या बनेगा वो चीज मैं बता रहा हूं। या राम सिर्फ जॉब करता है, उसकी सैलरी है, इतने रुपए कमाता है, उसके कितने टैक्स बनेंगे बताइए आप।
या फिर राम ने घर खरीदा और घर बेचा और उसमें इतने पैसे कमाए, उसके ऊपर टैक्स बताइए। ये बताया जाएगा इसके अंदर। लेकिन एक मैं छोटा सा एग्जांपल पूछता हूं, मैं थोड़ा सा आ जाता हूं अकाउंट्स के ऊपर। अकाउंट्स के अंदर मेन क्या होता है, अकाउंट्स का ऑब्जेक्टिव की बात करें तो ऑब्जेक्टिव का काम है फाइंड प्रॉफिट एंड लॉस। यही ऑब्जेक्टिव है, मेन ऑब्जेक्टिव के फाइंड हमें क्या करना है, अपने बिजनेस का प्रॉफिट या लॉस फाइंड करना है। सर अगर आपको प्रॉफिट एंड लॉस फाइंड करना है तो क्यों सिखा रहे हो हमें जर्नल एंट्री, क्यों सिखा रहे हो हमें ट्रायल बैलेंस, क्यों सिखा रहे हो हमें डेप्रिसिएशन, क्यों सिखाते हो हमें उसके अलावा और भी चैप्टर जैसे ब्रांच अकाउंट? हमें तो प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है ना, सब सीधा निकाल सकते हैं। तो क्योंकि इसको बहुत ही एक्यूरेट करने के लिए, ठीक से करने के लिए कुछ हेल्पिंग चैप्टर हैं। जितने भी चैप्टर है, चाहे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर हो, चाहे बिल्स ऑफ एक्सचेंज हो, इसको हेल्पिंग चैप्टर है। ऐसे ही इस चैप्टर को, इस पांचों हेड को सपोर्ट करने के लिए बड़े सारे चैप्टर आ जाते हैं। ये पांच अपने आप में चैप्टर है। जब ये पांचों जगह से हम इनकम सीख जाएंगे, हमारा सिलेबस खत्म। ये पांचों क्या है, चैप्टर है। जब हम ये पांचों चैप्टर सीख जाएंगे, सिलेबस खत्म। लेकिन इस पांचों चैप्टर को तब तक नहीं सीख सकते जब तक इससे जुड़े हुए कुछ मिसलेनियस चैप्टर ना सीख जाओ। जैसे अगर कोई व्यक्ति एग्रीकल्चर से इनकम करता है, आपको पता है एग्रीकल्चर, किसान भारत के अंदर बहुत सेंसिटिव है। अभी देखा होगा, अभी आंदोलन वगैरह भी हुआ था, 26 जनवरी को झंडा भी फहराया गया था। तो बहुत सेंसिटिव रहता है, तो इसके इनकम पे सरकार कई बार रूल बदलती रहती है, इस पर टैक्स लगाएं ना लगाएं, टैक्स लगाएं पता चला सरकार गिर गया, ये सारी चीजें। इसके बाद दूसरा, बहुत जगह से टैक्स चोरी की जाती है, clubbing of income, clubbing of income, बहुत जगह से टैक्स को चुराया जाता है। तो उस चोरी को किस तरीके से प्रोविजनिंग अप्लाई करके वो सीखेंगे क्लबिंग ऑफ इनकम। मैं चैप्टर के नंबर ही बता रहा हूं अभी। इसके बाद क्या सीखा जाएगा, और इसके बाद सीखा जाएगा setup and carry forward, carry forward. और क्या सीखा जाएगा सर इसके अंदर? देखिए पांच चैप्टर ये अलग से हो गए, तीन ये हो गए। और क्या सीखा जाएगा? डिडक्शन। बस यही चैप्टर है हमारे income tax में जो हमें सीखने हैं। और प्लस हमारे लिए ये सब्जेक्ट बिल्कुल न्यू है, तो न्यू सब्जेक्ट है तो कुछ हमें सीखना पड़ेगा बेसिक टर्म। जैसे अकाउंट्स का, अगर मैं अपने अकाउंट्स इतना पढ़ा हुआ है, कैपिटल पूछूं तो आपको अब लगेगा नॉर्मल बातें हैं, लेकिन जब आप ग्यारहवीं क्लास में आए थे तो बहुत बड़ी बात थी वो। आपको अगर पूछा जाए डेटर, तो अब लगेगा डेटर तो पता ही है क्या डेटर, लेकिन इलेवेंथ क्लास में डेटर पढ़ाने के लिए मुझे बहुत मेहनत करना पड़ता है। तो सेम इसके अंदर कुछ बेसिक टर्म्स है जिसे आपको सीखना पड़ेगा, जैसे असेसमेंट ईयर क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्या होता है, हमारे इसके अंदर फैमिली का मतलब क्या होता है, यहाँ पे हमारे पर्सन का मतलब क्या है, अलग-अलग चीजों को हम सीखेंगे। इसके अंदर हर एक चीज सेक्शन वाइज है, हम अभी आएंगे इसके ऊपर। हर एक चीज किसके तरीके से है, एक सेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से। बच्चों का पूछना होता है क्या सर हम जब क्वेश्चंस को पढ़ते हैं या क्वेश्चन करते हैं क्या सेक्शन कोट करना जरूरी है, तो मेरा जवाब है नहीं। अगर सेक्शन याद है तो सेक्शन को कोट करिएगा, सेक्शन याद नहीं है तो कोई नीड नहीं है सेक्शन को कोट करने का। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप सेक्शन लिखते हैं और अंदर की थ्योरी सारी ठीक लिखी है लेकिन सेक्शन नंबर गलत लिख दिया गलती से, तो आपको मार्क्स जीरो मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखना है। तो सेक्शन में हम जब पढ़ेंगे ना तो सेक्शन पूरे याद हो जाएंगे हमें ऑटोमेटिकली। और मैं ये कह रहा हूं कुछ बच्चों का मानना है सेक्शन लिखना है या फिर नहीं लिखना है। टोटल हमारे इसके अंदर income tax के अंदर हम सारा income tax नहीं पढ़ेंगे, income tax का भी कुछ पोर्शन पढ़ने वाले, मान के चलो 90% पोर्शन पढ़ेंगे, 10% पोर्शन हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं होता। टोटल 298 सेक्शन है इसके अंदर, दो सौ अट्ठानवे सेक्शन है और 14 रूल है इसके अंदर, जो कि हमें अलग-अलग तरीके से पढ़ेंगे, बहुत सिंपल तरीके से, ठीक है। तो ये सारा का सारा मैंने क्या बताया, एक ओवरव्यू दिया। हमें इनडायरेक्ट टैक्स नहीं पढ़ना सर, हमें पढ़ना है income tax. income tax हम इनकम कहां कहां से कमाया जा सकता है, अर्निंग, ये सारे के सारे हेड्स है, इन्हीं को हम अच्छे से पढ़ लेंगे तो समझ जाएंगे। अब आप खुद समझ सकते हैं, मैं ये चैप्टर पहले स्टार्ट नहीं कर सकता, मुझे पहले क्या चैप्टर स्टार्ट करना है आपका बेसिक टर्म, और income tax कैसे बनाया जाता है उसके बारे में भी देखेंगे, ठीक है। ये तो बेसिक अबाउट है टर्म्स, अभी चैप्टर हमने सिलेबस को स्टार्ट नहीं किया। आपको टेंटेटिव मोटे मोटे बातें पता चल गई। पेपर 75 का आएगा और कोई व्यक्ति इनकम कमाएगा, उस इनकम के ऊपर कैसे टैक्स लाइबिलिटी या टैक्सेबल इनकम या कैसे टैक्स कैलकुलेट किया जाता है वो सीखना है इसके अंदर, और उसके अंदर सारे हमें गवर्नमेंट के रूल एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग सीखना है, वही रूल एंड रेगुलेशन हम इसके अंदर सीखने वाले, ठीक है। हमारा ना फैब के मंथ में, फैब के मंथ में बजट आता है, आपने सुना है कभी? फेब के मंथ में हर साल फरवरी के मंथ में बजट आता है, और इस बजट को सुनाने के लिए जो हमारा फाइनेंस मिनिस्टर होता है, एफएम जिसे हम बोल दें, हमारा फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट में कौन है बताओ? निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर। और हर टाइम पे सरकार के अकॉर्डिंग बदलते रहते हैं। तो जो ये फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन, इसके पास आप देखना पहले तो क्या था, सूटकेस लेके आते थे वो, और कई बार टैक्स देखना तो वो सूटकेस दिखाते थे इस तरीके से। पुराने कभी देखना यूट्यूब पे वीडियो दिखेगा आपको। अब वो टैबलेट लेके आने लग गए, डिजिटल इंडिया, ठीक है ना, टैबलेट लेके आते हैं। उसमें होता क्या है बेसिकली, उसमें ये दो ही चीज बताने वाली होती है। उसके अंदर पूरे दिन चार पांच घंटे का स्पीच होता है, उसमें दो ही बातें बताती है, ये मेरे खर्चे हैं और ये मेरे इनकम है, और ये खर्चे होंगे और ये इनकम होंगे, यानी जो हो चुके उसको नहीं, बजट उसे बोला जाता है जो फ्यूचर प्लानिंग से रिलेटेड हो। तो इसको बोला जाता है, जो एक पर्चा लेके आते हैं उसे बोलते हैं फाइनेंस बिल। अब सर खर्चे तो इसने गिनवा दिए, लेकिन इनकम कहां से आएगा? इनकम का सरकार का एक ही स्रोत होता है, टैक्स, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स हो। तो जब सरकार को लगता है हमारे कम पैसे, अभी आपने हाल फिलहाल में देखा होगा सरकार को अगर कम पड़ रहे होंगे पैसे तो जीएसटी देखा होगा, दूध पे भी लगा दिया और ब्रेड पे भी, अभी आया था ना न्यूज़ के दूध ब्रेड सब पे लगा दिया उन्होंने, खाने पीने की चीज़ों पे लगा दिया। सरकार को जब लगता है ना कि हमें पैसा चाहिए तो टैक्स का रेट बढ़ा देते हैं वो, या उस चीज़ों पर टैक्स लगा देते हैं, अपने आप क्या आता है, पैसा आता है और उसे इंप्लीमेंट करते हैं। ऐसी बात नहीं है कि वो अपने खाने के लिए, जैसे मान लेते हैं कि पूरे इंडिया के अंदर, पूरे इंडिया के अंदर अगर मैं बात करूं पाँच से सात साल पहले एक बहुत बड़ा मुद्दा हुआ करता था कि जो यमुना है या गंगा है वो क्लीन नहीं है, हालांकि अभी भी क्लीन नहीं है, वो बस लॉकडाउन में हुआ था, क्लीन नहीं है, इसको बड़े जोर शोर से मुद्दा बनाया जाता था। गवर्नमेंट आई, बीजेपी गवर्नमेंट आई, और वो यही लेके आए थे कि हम पूरे गंगा को क्लीन करेंगे, हमने क्लीन करना है अपने पांच साल में। एक उनका मैनिफेस्टो यानी एक विजन रखा कि हम पूरे गंगा जितने भी है, अब गंगा का मतलब यही नहीं है कि जो कि बनारस में है, पूरे इंडिया में बहुत जगह है गंगा, यमुना जो भी है, उनको क्लीन करना है। अब जब इसने वचन दे दिया तो अब पैसे भी तो चाहिए क्लीन करने के लिए, ऐसे थोड़ी है कि जाएंगे और उसे बाल्टी से पानी निकाला, साफ किया, फिर भर दिया, ये तो काम नहीं है। पैसा चाहिए, फंड चाहिए, करोड़ों में चाहिए। अब जब हमें क्लीन करना है, करोड़ों में पैसे चाहिए, तो उसने क्या करा, बोला कि क्लीन गंगा सेस लगा दिया, एक टैक्स, कि क्लीन गंगा टैक्स के नाम से एक परसेंट दोगे आप, यानी आपकी जितनी भी इनकम है वो पे टैक्स तो बीस परसेंट अगर हम ले रहे हैं तो बीस तो दो, एक परसेंट और बढ़ा के दो। क्यों सर? आपके लिए गंगा क्लीन करवा रहे हैं। पहले क्या था कि बच्चे पोलियो से बहुत बीमार होते थे। आप आज से मान के चलो बीस से पच्चीस साल पहले जाओ तो ऐसा कोई घर नहीं होता था जहां पे एक पोलियो का चाइल्ड नहीं होता था, बहुत पोलियो के पेशेंट होते थे। अब घर पे जबरदस्ती आके पिलाते हैं ना <laughs> और ऐड भी करते हैं, इसका पैसा कहां से आया? सरकार ने सोचा यार पोलियो तो पिलाना है, पैसा तो है नहीं, उसने एक लगाया हेल्थ सेस, जो भी income tax कमाओगे उसका एक परसेंट और बढ़ा के दो बच्चों के पोलियो ड्रॉप के लिए, यानी वो आपसे ही लेंगे। फिर अभी आया कि स्वच्छ भारत अभियान करो, स्वच्छ करो, तो उसके ऊपर भी बोला एक परसेंट और दो, किसके लिए? स्वच्छ भारत अभियान के लिए। ऐसे करते करते अभी तक भारत सरकार ने चार परसेंट इकट्ठा कर लिया एक्स्ट्रा, क्लीन गंगा के नाम पे, हेल्थ के नाम पे। उसके बाद बोला कि हर बच्चों का शिक्षा का अधिकार, हम हर बच्चे को फ्री शिक्षा देंगे। अब फ्री शिक्षा कहां से देंगे? टैक्स बढ़ा दिया एक परसेंट और, तो टोटल चार परसेंट उन्होंने क्या करा, एक्स्ट्रा कर दिया। तो मेरा बताने का क्या पर्पस है कि गवर्नमेंट को जब भी इनकम की जरूरत पड़ेगी तो वो क्या करेगी, टैक्स का रेट बढ़ा देगी। और जैसे ही टैक्स बढ़ाएगा तो उसी के हिसाब से, मैंने कहा था राम है, उसी के हिसाब से राम अपना सैलरी निकालेगा ना। तो ये होता है फाइनेंस बिल, जो फाइनेंस मिनिस्टर अपने खर्चे इनकम को, इसके बाद राष्ट्रपति उसको पढ़ता है। हालांकि आजकल नहीं पढ़ते राष्ट्रपति, क्योंकि राष्ट्रपति नाम जो बनाया गया है वो कोई ना कोई लीडर का, पॉलिटिकल का रहता है, तो राष्ट्रपति उसको पढ़ते हैं, उसके ऊपर साइन कर देते हैं। साइन करने के बाद ये पन्ना जो हमारा income tax एक्ट है इसके अंदर चिपक जाता है और वो कानून फिर से बदल जाता है। पहले था पुराने टाइम पे बीस परसेंट का टैक्स होगा, सरकार को पैसे की जरूरत पड़ा, बिल लेके आए, राष्ट्रपति ने इसके ऊपर साइन किया, साइन करने के बाद ये पेज इस पे चिपक गया और इसके ऊपर फ्लूइड लगा दिया गया, समझ लो आप। अब बोला टैक्स हो गया हमारा पच्चीस परसेंट, तो अब आपको क्या पढ़ना है, पच्चीस परसेंट के हिसाब से पढ़ना है। बना उन्नीस सौ इकसठ में से, तो आप बताओ क्या ये हर साल चेंज होता होगा या नहीं होता होगा? तो मोस्ट अपडेटेड होता है। और जो ये चेंजेस होते हैं ना उसको बोलते हैं हम अमेंडमेंट। लॉ के भाषा में क्या बोलते हैं हम, जब भी कोई चीज बदलाव होता है तो उसे क्या बोलते हैं, अमेंडमेंट। और ये हर साल बदलता है। इसलिए income tax के मैं बुक की बात करूं तो बुक जो होता है ना, जब कभी भी किसी भी टीचर से कॉलेज में पूछना, प्रोफेसर से पूछना, वो बोलेंगे भाई नई बुक लो।
क्योंकि नई बुक के अंदर लेने का मतलब है जो नए रूल आए हैं वो बुक उसके हिसाब से प्रिंट हुआ होगा, तो न्यू बुक के अंदर अमेंडमेंट आया होगा। ये छोटे छोटे शब्द हैं, लेकिन काफी बच्चे बहुत आगे ग्रेजुएट भी हो जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता ये अमेंडमेंट क्या है। तो अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है? कानून में चेंज, बदलाव लाने को क्या बोलते हैं? अमेंडमेंट। क्वेश्चन अगर आता है कि बताइए क्या income tax एक्ट हमारा 1961 में बना था, क्या अभी तक चेंज नहीं हुआ? हर साल चेंज होता है ये, मोस्ट अपडेटेड। बस इसमें क्या करते हैं, पेज लगाते रहते हैं। इस एक्ट का नाम नहीं बदल रहे, बीच में अभी चल रहा है प्रोविजन, इस एक्ट को वो करेंगे 2000 जब भी आएगा 22, 23, 24, बदलना होगा तो वो बदल देंगे। जैसे कंपनीज एक्ट याद है आपको 1956 हुआ करता था और 56 से लेके 2013 में बदला गया, 50-60 साल के बाद। सेम इसको भी बदल दिया जाएगा कभी ना कभी, ठीक है। तो हमारा income tax बनता कैसे है? हर साल फाइनेंस मिनिस्टर आते हैं और वो क्या करते हैं, फाइनेंस बिल लेके आते हैं और उस बिल के अंदर क्या होता है, खर्चे और इनकम की डिटेल। और हमें खर्चे से कोई मतलब नहीं है, हमारे लिए इनकम की टेंशन है, किस कहां से वो इनकम कमाएगी, इसका मतलब वो टैक्स रेट बदली हुई उसने। पहले क्या था, मैं सिंपल सी बात करूं, पहले आ, हमारा फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे निर्मला सीतारमन से पहले कौन थे? अरुण जेटली। अब तो नहीं है। शेयर्स को बेचने खरीदने पे कोई टैक्स नहीं हुआ करता था। अरुण जेटली का जो लास्ट था फाइनेंस बिल, उसमें उन्होंने कहा कि आप शेयर्स को बेचोगे खरीदोगे उस पर भी टैक्स लेंगे, पैसे की जरूरत पड़ी होगी, उन्होंने क्या करा, टैक्स लगा दिया। अब उस दिन के बाद से आज तक हर शेयर बेचने खरीदने पर टैक्स लिया जाता है। तो ये एक्ट जो है ना हमारा मोस्ट अपडेटेड एक्ट, एक्ट है। तो अभी तक हमने, फिर अगेन मैं कहूंगा, हमने कुछ स्टार्ट नहीं किया। हमने क्या देखा सर, हमने सिंपल सिंपल से पॉइंट्स की मैं बात करूं तो हमने देख लिया कि हमारा income tax है, income tax में एक डायरेक्ट टैक्स है, इनडायरेक्ट टैक्स है। इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब जीएसटी, जीएसटी हम बिल्कुल नहीं पढ़ने वाले, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये खर्चे के ऊपर लगता है और ये किस पे लगता है, इनकम। आपके कमाई के सोर्सेस, कमाई के हेड्स बोलूं तो ये पांच ही है। आप कोई भी इनकम दिमाग में सोच लो, मैं बताऊंगा इस पांच में ही है। सैलरी सोचोगे यही आएगा, बिजनेस सोचोगे यही आएगा, कोई भी सोच लो। शेयर सोचोगे कैपिटल गेन में डाल दिया है, कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, फिक्स एसेट्स हो जाता है, शेयर्स भी हमारा एसेट्स का पार्ट होता है। कोई भी इनकम सोच लो इसी पांच में आएगा। इस पांच चैप्टर को हेल्प करने के लिए कुछ और भी चैप्टर है जो कि पढ़ेंगे। पहले तो हमने ये देखा, इसके बाद क्या देखा, हमारा क्या income tax है, इसके अंदर हमें सेक्शन पढ़ना है, इसके अंदर हमें रूल पढ़ना है, एक्ट क्या होता है, एक्ट तो पूरा ही हमें पढ़ना पड़ेगा इसके अंदर। और साथ के साथ ये income tax बनता कैसे, फाइनेंस बिल आता है, फाइनेंस बिल के साथ साथ हमें क्या करते हैं, उसके अंदर कुछ खर्चे और इनकम का आता है, राष्ट्रपति उसके ऊपर साइन करता है, साइन करने के बाद हमारा income tax में बदलाव हो जाता है, जिस बदलाव को क्या बोलते हैं हम, अमेंडमेंट। क्या बोलते हैं हम, अमेंडमेंट, चेंजेस आ जाना, ठीक है।
तो अभी तक कुछ बताया नहीं है इतना खास। जिस बच्चे का कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है सर नो वॉइस चेक करिए, मेरे हिसाब से तो वॉइस आ रही है, शायद वहां से कुछ दिक्कत हो। इंद्रजीत आप कह रहे हैं नो वॉइस, बताइए वॉइस आ रही है या नहीं आ रही तो हम स्टार्ट करें थोड़ा। बाकी जो भी स्टूडेंट है ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। सब्जेक्ट भी नया, क्लास नोट्स ऐसा रहेगा, देखिए जितने क्लास के नोट्स हैं आपके नोट हो जाएंगे वो ठीक है, क्लास के नोट हो जाएंगे ठीक है। कई बार क्या हो सकता है कि मैं ज़्यादा लिखवाऊं तो मैं उसके पीडीएफ आपको सेंड कर दिया करूंगा, जो कि अगली क्लास में आपने नोट करके आना है। डेली का काम आपने डेली रिवाइज करके आना है, क्योंकि आप ये पूरा का पूरा प्रोविजन बेस है। पूरा का पूरा प्रोविजन का मतलब एक नया वर्ड आ गया प्रोविजन, मतलब इसके अंदर लॉ अगर आपको पता है तो आप कर पाओगे। जैसे फॉर एग्जांपल बोला गया कि अगर आपकी पांच लाख रुपए की इनकम है तो आपको टैक्स नहीं देना, अगर पांच लाख एक रुपए भी होता है तो आपको टैक्स देना है। अगर आपको ये बातें याद नहीं रही तो आप टैक्स निकाल ही नहीं पाओगे। तो इसके अंदर क्या है, आपको जो बातें सिखाई जाएगी, जो बातें बताई जाएगी, डेली बेसिस पे आपको रिवाइज करना है इसको, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। कुछ बेसिक टर्म, मैं सेक्शन भी कोट करूंगा, याद भी हो जाएगा। कुछ बच्चे कह रहे हैं जो वीडियोस पहले हैं वो लास्ट ईयर के डेमो पड़े होंगे, उनको बिल्कुल भी नहीं देखना आपको।